उत्तव प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधितनात गाज़बाद पहुंचे जहां आपको बता दें गाज़बाद पहुंचे के बाद उन्होंने कालका गड़ी चौक पर जनता को संबोधित करने के साथ साथ रोडशो भी किया वहीं अपने संबोधन में सीम योगी ने विपक्ष की सरकारों पर जम कर निशाना भी साथा तो तस्वीरे आप देख सकते हैं सीम योगी के गाज़बाद के तस्वीरे हैं रोडशो सीम योगी करते हुए नजर आया हाला कि इस रोडशो में भारी संख्या में लोगों ने हिस्सा भी लिया और साथ ही आपको बता चुनावी साल में अमेठी को एक बाद फिर बड़ी स्वागात मिली है जी हाँ जहां केंड्रिय सडक परिवहन मंत्री ने अमेठी में एक हजा करोड की योच्टा को लुकापन और शुलन्यास किया वहीं अमेठी के गौरी गंज के जवार नवोदे विद्याले में आउजुद कारक्रम में केंड्रिय मंत्री निटिन गटकरी अमेठी सांसर स्मृतिर रानिया उत्तरप्रदी सरकार के उप मुख्य मंत्री केश्य प्रसाद मौरे ने अमेठी लोग सभा में एक हजार करोड की परियोश्राओं का लोकापन उश्रिलन्यास की आपको बता देगी राय बरेली से अयुद्या को सीधे जोडने वाली 46 किलोमीटर लंबे टूलेन मार्ग को फोर लेन में बदला जाएगा जिसकी लागत 737 करोड रुपे होगी सड़क का चौरी करण होने से राय बरेली से अमेठी होते हुए आयोध्या तक लोग असानी से जा सकेंगे साथी सड़क पर एक रेल उप रिगामी हेतू कई छोटी पुलियां भी बनाई जाएगी इतना ही नहीं तिलोई विदानसवा में सड़क और जग्दीश पूर विदानसवा में बाइपास भी बनाई जाएगा तो अमेठी की जनता गुछना से पहले ये बड़ी सौगात मिली है एक हजार करोड की योजनाओ का परिवहन मंत्री ने लोकापन किया है बलरामपूर में सत्ता के नश्रे में चूर मंदल महामंत्री ने रोजगार सेवक को गोली गाली दी साथ ही उसके साथ मारपीड भी की वहीं मंदल महामंत्री की सभधरुता का वीडियो शोशल मीडिया पवारल हो गया खबरों की माने तो ये वीडियो सादुल्ला नगर थाराश्वेत्र के गोकुला बुज़ोर्ग ग्राम सभा का बताया जा रहा है तो तस्वीर आप भी देख सकते हैं बलरामपूर की जहां पर मंदल महामंत्री की अभधरुता सामने आई है रोजगार सेवक से बजसलू की यहां पर की है आप देख सकते हैं किस तरहा से मारपीड की किया आँख पर बुरी तरहा से छोट इस रोजगार सेवक को लगी है स पर आपको बता रहे हैं कि मंडल महा मंत्री की अभधृता सामने आई है और साथी आपको बता दें कि सत्ता के नशे में चूर मंडल महा मंत्री ने रोजगार सेवा को गाली दी साथी मारपीट भी की है तस्वीरे लगातार आपको दिखा रहे हैं कि कितनी बुरी तरह से वारल हो गया है खबरों की माने तो ये वीडियो सादुल्ला नगर्थानश्वेत्र के गोकुला बुज़ोर्ग ग्राम सभा का बताया जा रहा है तो बलरामपुर के पूरा मामला है तस्वीरे आप देख सकते हैं किस तरहा से भदुता की गई हाला कि क्यों ये भदुता की गई और मारपीट किस वचह से की गई अभीज की जानकारी नहीं मिल पाई है लेकिन तस्वीरे देखके साफ पता चलता है कि रोजगार सेवक के साथ किस तरहा से बुरी तरहा मारपीट यहां पर की गई है पादब में चोरी की एक अनोखी घटना सामने आई है जहां पहले तो चोरों ने वेल्डिंग की एक दुकान से हजारों के सामान पर हाथ साफ कर लिया लेकिन बाद में पीडित की परिशानी देख पीडित का एक-एक सामान लोटा दिया और उसे लिखकर माफी भी मांग ली साथी घटना के पीछे गलत सूचना को जिम्मेदार बताया वहीं चोरी की ये घटना पुलिस के साथ साथ अब इलाके में चर्चा का विश्य बनी हुई है तो बांद का ये पूरा मामला है जहां पर आपको बता दे कि पीडित की परिशानी देखकर चोर भी भावुक होते हुए नजर आए दरसल चोरों ने चोरी की घटना को अंजराम दिया लेकिन जब पता चला कि पीडित जो है वो परिशान है सामान उनका चुरा लिया गया है उससे काफी परिशान है इसको देखते हुए परिशानी को देखते हुए चोर भी भावुक हो गए जिसके बाद चोरों ने सभी सामान को वापस महा परलोटा दिया पीड़ित लोगों को साथी आपको बता दें अब पूरा ये मामला पुलिस और साथ-साथ इलाके के लोगों के बीच चर्चा का विशे बना हुआ है बेजनार के चांपूर में चोरों ने पुलिस को चुनौती देते हुए थाने के नजदी की मॉपाईल की एक दुकान में ख़त साथ कर दिया तो बिजनौर का पूरा मामला है जो हाँ पर मुबाइल की दुकान में चोरी की घटना को चोरो ने अंजाम दिया जिसके बाद पुलिस मामले की जुआच में जुटी हुई है चोरो के होसले किस तरह पूरत प्रदेश में बुलंद हैं उसाब तोर पर इन सब ही तस्वीरों के जरिये देखा ज़ा सकता है क्योंकि मुबाइल की दुकान में चोरो ने चोरी की घटना को अंजाम दिया